तो हे गाइज, कैसे हैं आप सभी? Welcome आपका हमारे चैनल पर। तो गाइज, CBLU university ने अपनी जो भी वैकेंट लिस्ट है वो जारी कर दी है। जितनी भी वैकेंट सीट खाली पड़ी हैं डिपार्टमेंट वाइज या कॉलेजेस के अंदर, तो वो सब लिस्ट इसके अंदर मेंशन है। इसमें आप डिपार्टमेंट वाइज देख पाएंगे, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे देख पाएंगे, देखिए यहाँ पे एमए इकोनॉमिक्स से स्टार्ट करके सारे कोर्स वाइज यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। सबसे पहले सीरियल नंबर में आपको मिलेगा डिपार्टमेंट, मतलब जो यूनिवर्सिटी टीचिंग डिपार्टमेंट है ना, उसके अंदर कितनी सीट खाली है। इन्होंने टोटल सीट नहीं दी गई, टोटल इस तरीके से दिया गया है, जैसे ऑल इंडिया ओपन दिया गया है और ईडब्ल्यूएस की दी गई है, हरियाणा जनरल कैटेगरी की दी गई है और ईडब्ल्यूएस की हरियाणा की दी गई है, ठीक है ना। ऑल इंडिया कैटेगरी भी बना रखी है ईडब्ल्यूएस की, एससी और बीसीए, बीसीबी और एक्स सर्विसमैन और फिजिकल हैंडीकैप्ड, तो अलग अलग दी गई है सभी की सीट जितनी भी वेकेंट है। तो आप इस लिस्ट से चेकआउट कर पाएंगे। इससे आपको एक बेनिफिट और होगा, आप ओपन काउंसलिंग के लिए भी जा सकते हैं। जैसे जो भी आगे होनी है, जो शेड्यूल है, सात तारीख का शेड्यूल तो इसका physical counselling का है, बट आज टाइम ज़्यादा लग सकता है, आपको एक दिन का टाइम और मिल सकता है। इसके बाद आपकी ओपन काउंसलिंग होगी ग्यारह और बारह अक्टूबर को, ठीक है। तो आप उसके अंदर भी जा सकते हैं। हर एक कॉलेज में भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगी कोर्स वाइज। जैसे एमए इकोनॉमिक्स का देखें, पहला ही एमए इकोनॉमिक्स यहाँ पे डिपार्टमेंट दे रखा, सबसे पहले डिपार्टमेंट में सीट दी गई है। उसके बाद एमए इकोनॉमिक्स दी गई है यहाँ पे आदर्श महिला महाविद्यालय भिवानी, उसके बाद एमएनएस गवर्नमेंट कॉलेज भिवानी। तो ये सब दिए गए हैं, कॉलेज भी दिए गए हैं और यूनिवर्सिटी टीचिंग डिपार्टमेंट भी दिए गए हैं। सबसे पहले लिस्ट में आपको मिलेंगे यूनिवर्सिटी टीचिंग डिपार्टमेंट, ओके। जैसे एमए इंग्लिश का है तो सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है एमए इकोनॉमिक्स डिपार्टमेंट, ये MA in English department of CBLU, ठीक है ना। और उसके बाद सारे कॉलेजेस मेंशन हैं, किन किन कॉलेजेस में ये कोर्सेज हैं। और उसके बाद यहाँ पे लास्ट में आप यहाँ पे देख पाएंगे आपकी जो कैटेगरी है उसके हिसाब से यहाँ पे वेकेंट सीट आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो इसको शेयर कर दें ताकि सभी स्टूडेंट के पास इन्फॉर्मेशन पहुँच जाए। उसके बाद जो रूल और रेगुलेशन दिए गए उन्होंने वो भी देख लेते हैं क्या ओपन काउंसलिंग के लिए। तो ओपन काउंसलिंग के लिए यहाँ पे शेड्यूल दिया गया सात अक्टूबर का, ठीक है। पहले भी सात अक्टूबर का ही था, नौ बजे से बारह बजे तक आप इसमें अपना सबमिट करवा सकते हैं डॉक्यूमेंट, ठीक है। प्रेजेंस आपको physical प्रेजेंस अपनी दिखानी पड़ेगी और मेरिट लिस्ट आपकी प्रिपेयर की जाएगी, उसके हिसाब से आपका एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या कहा गया, the minimum eligibility and number of seats for admission to various courses will remain the same as per information brochure. Seat increase नहीं हुई है, जो भी सीट ऑलरेडी मेंशन थी, जो भी आपका प्रोस्पेक्टस होता है उसके अंदर थी, वही रहेंगी, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे supernumerary seat offered by the department shall be filled in physical counselling. कोई भी सीट अगर एक्स्ट्रा दी गई है इसके अंदर प्रोवाइड की गई है यूनिवर्सिटी की तरफ से एम एड और एम बी ए के केस में without having any regular PG degree may also apply for regular PG courses to be decided and confirm by authorities. उसके बाद है the marks for the entrance test subject wise have already been sent to the department college for verification and merit preparation. जो भी मार्क्स हैं डिपार्टमेंट वाइज वो भेज दिए गए हैं ऑलरेडी जिन्होंने एंट्रेंस टेस्ट दे रखा है, तो एंट्रेंस टेस्ट वालों को भी यहाँ पे प्रेफरेंस दी जाएगी। Document related to category, income certificate और बाकी अदर जो भी डॉक्यूमेंट हैं, आपका जो भी फॉर्म आपने भरा था वो और वो बाकी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके मार्कशीट वगैरह, करेक्टर सर्टिफिकेट वगैरह वो सब आपको लेके जाने पड़ेंगे, ठीक है। और आपके कैटेगरी का भी सर्टिफिकेट आपको लेके जाना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर कुछ खास नहीं दिया गया। द लास्ट डेट यहाँ पे फ़ी सबमिशन के लास्ट डेट दी गई है, अगर आपका एडमिशन हो जाता है तो आठ तारीख दी गई है, ठीक है ना। आठ तारीख तक आप अपनी फ़ीस सबमिट करवा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट पॉइंट इलेवन पे क्या है, the UTD college are required to properly mark the presence of interested candidate as per proforma attached below. एक परफॉर्मा इन्होंने अटैच किया हुआ है, उसके हिसाब से मतलब जो भी कॉलेज है या यूनिवर्सिटी टीचिंग डिपार्टमेंट है उनको अपनी प्रेजेंस उसमें दिखानी है कि कितने बच्चे आए हुए थे physical counselling में, ठीक है। तो यहाँ पे सीरियल नंबर के हिसाब से father name, category, application ID, जो भी एप्लीकेशन नंबर था उनका, जो फॉर्म उन्होंने अप्लाई किया था उसके हिसाब से वो तो कॉलेज को प्रिपेयर करना है या यूटीडी को प्रिपेयर करना है, ठीक है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट के पास इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। तो चलिए वीडियो को क्विट करते हैं। Thanks for watching.